Hello friends, welcome back to my channel Aadi cultural world. Kanha ji के सभी भक्तों को मेरी तरफ से राधे कृष्णा। मैं प्रार्थना करती हूँ कि आप सभी स्वस्थ हों और खुश हों। देखिए आज हम लड्डू गोपाल जी के लिए ये बहुत ही खूबसूरत सी new design winter special jacket बनाएंगे। आप देख सकते हैं इसका लुक कितना ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है। हमें कान्हा जी को ऐसे पहनाना है, सिर में ये कैप पहनाएंगे हम और आगे की तरफ से हमें इसको इस तरीके से बंद कर देना है। फिर देखिए इसका लुक कुछ ऐसे आ जाएगा। पीछे की तरफ से भी इसमें बहुत ही प्यारा सा ऐसे कॉलर बन जाएगा। इस ड्रेस को बनाना बहुत आसान है, मैंने बहुत ही सिंपल तरीके से ये ड्रेस बनाना बताया है, तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, जिससे कि आप भी बहुत आसानी से ये ड्रेस बनाकर कान्हा जी को पहना सकते हैं। अगर आप ड्रेस से रिलेटेड या फिर वीडियो से रिलेटेड कोई नॉलेज चाहते हैं या फिर कोई क्वेश्चन पूछना चाहते हैं तो मुझे मेरे इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हैं। मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है Aadi cultural world two six eight. साथ ही साथ मुझे फॉलो भी करें। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम ये बहुत ही खूबसूरत सी कान्हा जी की new design winter special dress बनाना शुरू करते हैं। इसके पहले अगर आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रेस करिए, जिससे मेरे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। सबसे पहले हमने स्काई ब्लू कलर का ऊन लिया है। अब हमें देखिए इस तरीके से एक लूप बनाना है और लूप के अंदर हम क्रोशिया को डालेंगे, हुक में उनको लेकर लूप में से निकाल के इसको लॉक कर लेंगे। फिर हम क्रोशिया में उनको लेकर लूप में से निकालेंगे तो एक चेन बन गई। फिर से हम क्रोशिया में उनको लेकर लूप में से निकालेंगे तो ये दूसरी चेन बन गई। ऐसे हमें 45 यानी कि 45 चेन्स बना के कंप्लीट कर लेनी है। चेन बना के कंप्लीट करने के बाद अब हमें दो चेन एक्स्ट्रा बनानी है, एक और ये दो। हमने दो चेन एक्स्ट्रा बनाई। अब एक्स्ट्रा चेन जो हमने बनाई है इसको छोड़कर तीसरी चेन में हम क्रोशिया को डालेंगे और ऊन को फंसाकर निकालेंगे। दो फंदे हुए क्रोशिया में उनको लेकर दो फंदों से निकालेंगे तो ये सिंगल क्रोशिया बन गई। फिर इसके बाद वाली चेन में भी क्रोशिया को डालकर उनको फंसाकर निकालेंगे, दो फंदे हुए क्रोशिया में उनको लेकर दो फंदों से निकाल लेंगे। तो इसी तरीके से हमें सिंगल क्रोशिया बनाते हुए ये पूरी लाइन कंप्लीट कर लेनी है। सिंगल क्रोशिया बना के कंप्लीट करने के बाद अब हमें इसको पलट लेना है और पलट कर हम तीन चेन बनाएंगे, एक, दो और ये तीन। हमने तीन चेन बनाई। अब हमें क्रोशिया में उनको लेना है और इसके बाद वाली चेन में हम क्रोशिया को डालकर उनको फंसाकर निकालेंगे। तीन फंदे हो गए तो क्रोशिया में उनको लेकर हम सिर्फ दो फंदों से निकालेंगे। दो फंदे बचे, अब हमें क्रोशिया में उनको लेकर बचे हुए दो फंदों से निकालना है तो ये डबल क्रोशिया बन गई। फिर से देखिए हमें क्रोशिया में उनको लेना है, इसके बाद वाली चेन में हम क्रोशिया को डालकर उनको फंसाकर निकालेंगे। फिर से तीन फंदे हो गए तो क्रोशिया में उनको लेकर हम दो फंदों से निकालेंगे। दो फंदे बचे, अब हमें क्रोशिया में उनको लेकर बचे हुए दो फंदों से निकालना है तो ये फिर से डबल क्रोशिया बन गई। इसी तरीके से हर एक चेन में से एक एक बार डबल क्रोशिया बनाते हुए हमें ये पूरी लाइन कंप्लीट करनी है और इसके बाद नौ लाइन और ऐसे ही बना लेनी है। यानी कि हर एक चेन में से एक एक बार डबल क्रोशिया बनाते हुए हमें टोटल दस लाइन बना के कंप्लीट करनी है।
दस लाइन बीन के कंप्लीट करने के बाद अब लास्ट में जो एक फंदा बचा है तो हमें ये ब्लू कलर का ऊन यहीं पे कट कर लेना है। पहले हम इसको देखिए ढीला करेंगे और लॉक करने के लिए इसका जो बचा वाला ऊन है इसको हमें इसमें से निकाल लेना है। फिर हम खींच के इसको टाइट कर लेंगे। अब देखिए ये यहाँ पर लॉक हो गया है, एक्स्ट्रा ऊन हम कट कर लेंगे। लॉक करने के बाद अब हमने ये येलो कलर का ऊन ले लिया है और जहाँ से हमने इसको लॉक किया था उसी चेन में हम क्रोशिया को डालेंगे और ये जो येलो कलर का ऊन है इसको हमें इसमें से निकाल लेना है। अब हमें नॉट लगाकर इसको यहीं पे जॉइंट कर लेना है। अब जहाँ से हमने ऊन को जॉइंट किया उसी चेन में हम क्रोशिया को डालेंगे और ऊन को फंसाकर निकाल लेंगे। अब हमें तीन चेन बनानी है, एक, दो और ये तीन। फिर हमें इसके बाद वाली चेन में से एक बार डबल क्रोशिया बना लेनी है। फिर हमें इसके बाद वाली चेन में से एक बार डबल क्रोशिया बनानी है। तो देखिए इसी तरीके से हर एक चेन में एक एक बार डबल क्रोशिया बनाते हुए हम ये पूरी लाइन कंप्लीट करेंगे। इसके बाद एक लाइन और ऐसे ही बना लेंगे, यानी कि हमें हर एक चेन में से एक एक बार डबल क्रोशिया बनाते हुए टोटल दो लाइन बीन के कंप्लीट कर लेनी है येलो कलर के ऊन से। येलो कलर के ऊन से भी हमने देखिए हर दो लाइन कंप्लीट कर लिया है। अब लास्ट में जो एक फंदा बचा है हमें इसको यहीं पे लॉक कर लेना है। लॉक करने के बाद अब देखिए जहाँ से हमने ये येलो कलर का ऊन लगाया है वहाँ से हमें इसको ऐसे फोल्ड कर लेना है इस तरीके से। फोल्ड करने के बाद हम इसको इंची टेप से मेज़र करेंगे और यहाँ किनारे से मेज़र करते हुए हमें ढाई इंच यानी कि 2.5 इंच पे मार्किंग करनी है इधर की तरफ से। तो देखिए यहाँ पे हमने मार्किंग कर ली है। अब इधर की तरफ से भी हम मेज़र करेंगे और ढाई इंच यानी कि 2.5 इंच पे मार्किंग कर लेंगे। तो देखिए यहाँ दोनों तरफ से हमने 2.5 इंच पे मार्किंग कर ली है। मार्किंग करने के बाद अब देखिए जहाँ से हमने ये मार्किंग की थी ना उसी चेन में हम क्रोशिया को डालेंगे और दोनों पीसेस के बीच से डालेंगे। देखिए हमने इस तरीके से इसको फोल्ड किया है तो हमें दोनों पीसेस के बीच में से ऐसे डालना है क्रोशिया को और देखिए पीछे से हम इसको निकालेंगे। फिर हमें ये येलो कलर का ऊन इसमें से निकाल कर और नॉट लगाकर इसको यहीं पे जॉइंट कर लेना है। अब देखिए जहाँ से हमने ऊन जॉइंट किया उसी चेन में हम क्रोशिया को डालेंगे और ऊन को फंसाकर निकालेंगे। दो चेन बनानी है हमें, एक और ये दो। फिर हमें इसके बाद वाली चेन में क्रोशिया को डालना है। हमें ध्यान रखना है, देखिए आगे और पीछे इन दोनों पीसेस में से हम डाल रहे हैं क्रोशिया को और उनको फंसाकर निकालेंगे। दो फंदे हुए तो क्रोशिया में उनको लेकर दोनों फंदों से निकालेंगे। फिर इसके बाद वाली चेन में भी क्रोशिया को डालकर उनको फंसाकर निकालेंगे। दो फंदे हुए क्रोशिया में उनको लेकर दो फंदों से निकालेंगे। तो इसी तरीके से हमें इसको सिंगल क्रोशिया बनाते हुए पूरी लाइन कंप्लीट करनी है। देखिए यहाँ पे जो हमने मार्किंग की थी यहाँ तक हम हर एक चेन में से एक एक बार सिंगल क्रोशिया बनाते हुए इसको कंप्लीट कर लेंगे।
तो देखिए हमने ये जो सेंटर में मार्किंग की थी, यहाँ से यहाँ तक हमने हर एक चेन में से एक एक बार सिंगल क्रोशिया बनाते हुए कंप्लीट कर लिया है। दोनों तरफ से हमने इसको ऐसे खुला ही छोड़ा है, बीच में से हमने सिंगल क्रोशिया बनाई है। अब हम इसको फिर से पलट लेना है और पलट कर हम तीन चेन बनाएंगे, एक दो और ये तीन, तीन चेन बनाई हमने। अब इसके बाद वाली चेन में से हम डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर इसके बाद वाली चेन में से भी हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। अब इसी तरीके से हमें देखिए हर एक चेन में से एक एक बार डबल क्रोशिया बनाते हुए इसको यहाँ से यहाँ तक जो हमने मार्किंग की है ये कंप्लीट करना है और आगे भी हमें ऐसे ही इसको बीनते जाना है। हर एक चेन में से एक एक बार डबल क्रोशिया बनाते हुए हमने देखिए टोटल चार लाइन बीन के कंप्लीट की है, एक दो तीन और ये चार। लास्ट में एक फंदा बचा है, हम इसको यहीं पे लॉक कर लेंगे। लॉक करने के बाद अब देखिए हमने ये सुई धागा ले लिया है और ये जो हमने फोल्ड किया था ना दो लाइन येलो कलर के ऊन से बिन के, अब इसको हमें यहाँ से जहाँ से हमने देखिए ये येलो कलर का ऊन यहाँ पे ज्वाइंट किया, यहाँ से हम इसको ऐसे फोल्ड करेंगे तिरछे में। देखिए ये ऐसे है, इसको हमें इस तरीके से फोल्ड कर लेना है और यहीं पे हम इसको सुई धागे से टक करके ज्वाइंट भी कर लेंगे। तो देखिए इधर की तरफ से हमने इसको सुई धागे से टक करके जॉइंट कर लिया। अब इधर की तरफ से भी हम इसको ऐसे फोल्ड करेंगे और फोल्ड करने के बाद यहाँ से सुई धागे से टक करके जॉइंट कर लेंगे। इधर की तरफ से भी जॉइंट करने के बाद अब हमें इसको यहाँ ऊपर की तरफ से जो हमने कैप बनाई है इसको जॉइंट करना है। तो ऐसे हम इसको फोल्ड करेंगे, सीधी वाली साइड हमें अंदर की तरफ रखनी है, इस तरीके से मोड़ेंगे हम और यहाँ ऊपर से देखिए बराबर करते हुए यहाँ से यहाँ तक हम इसको सुई धागे से टक करके जॉइंट कर लेंगे। टक करते हुए हमने देखिए कैप को जॉइंट कर लिया है। अब हमें इसको पलट कर सीधा करना है। तो जब हम इसको सीधा करेंगे तो इसका लुक कुछ इस तरीके से आ जाएगा। अब ये जो हमने यहाँ पे देखिए फोल्ड करके और टक किया है ना सुई धागे से, इसको हमें फिर से एक बार और ऐसे फोल्ड करना है इस तरीके से, और ऐसे फोल्ड करते हुए हमें इसको यहाँ पे भी टक कर लेना है, जिससे कि ये कॉलर का शेप आएगा और बहुत ही खूबसूरत लुक भी देगा। तो देखिए हम यहाँ से ऐसे इसको सुई धागे से एक बार टक कर लेंगे, फिर इसको यहीं पे लॉक करके एक्स्ट्रा जो धागा है ये हम कट करके निकाल देंगे। हमें अच्छे से लॉक करना है जिससे कि ये खुलेगा नहीं। इधर से देखिए हमने इसको लॉक कर लिया। अब ऐसे इधर की तरफ से भी हम इसको फोल्ड करेंगे और फोल्ड करते हुए यहाँ पे सुई धागे से टक करके और इसको यहीं पे जॉइंट कर लेंगे। तो देखिए दोनों ही तरफ से हमने इसको टक करके जॉइंट कर लिया। अब हम इसको पलट कर सीधा कर लेंगे और सीधा करने के बाद एक बार इसको हमें ऐसे फोल्ड करना है, फिर एक बार और हम इसको ऐसे फोल्ड कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं बहुत ही खूबसूरत सा ये जैकेट का लुक आ जाएगा। और साथ में हमने ये टिप टैप बटन ले लिया है। हमें इसको बंद करने के लिए यहाँ पे एक टिप टैप बटन लगा लेना है, जिससे कि कान्हा जी को जैकेट पहनाकर और हम इसको यहाँ पे बंद कर देंगे। अगर आपके पास टिप टैप बटन नहीं हो तो आप इसकी जगह पे हुक या वेलक्रो भी लगा सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारे laddu gopal जी के लिए बहुत ही खूबसूरत सी new design winter special dress बनकर बिल्कुल तैयार है और इसको बनाना भी बहुत आसान है। तो अगर आपको मेरी बनाई हुई ये ड्रेस अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।
साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रेस करें जिससे मेरे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। Thank you.